नमस्कार दोस्तों, Railway Ki Pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर कल SSC CHSL यानी कि 10+2 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन 2022-23 के लिए यहाँ पर जारी हो चुका है। तो इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में संपूर्ण यहाँ पर डिटेल बताने वाला हूँ। अभी क्या है कि इसका पैटर्न भी चेंज कर दिया गया है, जो सीबीटी सेकंड होने वाला है या टीयर टू जिसको आप बोलते हैं उसके अंदर भी। और यहाँ पर पूरी मैं आपको बताऊंगा कि कौन अप्लाई कर सकता है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, एज क्या चाहिए और इसमें कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, किस प्रकार से ऑफलाइन ऑनलाइन पेमेंट जो फीस वगैरह है वो किस प्रकार से आप अप्लाई कर सकते हैं और कैसे घर बैठ के फॉर्म भर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, सभी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये नोटिस है जो एसएससी की वेबसाइट के ऊपर छः बारह यानी कि छः दिसंबर को यहाँ पर पब्लिश किया गया है। और जो नोटिस है वो दोस्तों आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और एसएससी जो है वो आपके ministry of personnel public grievances and pension के अंडर यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर बता रखा है, यहाँ पे आप देखेंगे तो बता रखा है कॉम्बाइंड हायर सेकेंडरी यानी कि ten plus two level examination 2022। यहाँ पे दोस्तों आपको इंपॉर्टेंट डेट्स बता रखी हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको बता रखा है कि फॉर्म है कब से आप ऑनलाइन कर सकते हो। तो यहाँ पर कल से ही यहाँ पर ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं 6 दिसंबर से ही, और ये दोस्तों 4 जनवरी 2023 तक चलेंगे। आगे बोल रखा है last date and time for receipt of online payment, यानी कि आप लास्ट डेट क्या है पेमेंट वो आपके फॉर्म ऑनलाइन करने की और रिसिप्ट लेने की, तो दोस्तों 4 जनवरी 2023 है और रात के 11 बजे। आगे बता रखा है last date and time for generation of offline challan, अगर आप ऑनलाइन चालान करते हैं तो उसकी भी डेट भी सेम रखी गई है। Last date and time for making online fee payment, online fees payment करने की लास्ट डेट 5 जनवरी 2023 रखी गई है। और यहाँ पर जो बता रखा है last date of payment through challan, अगर चालान के थ्रू आप पेमेंट करते हैं तो उसकी छः एक दो हज़ार तेईस यहाँ पर रखी गई है। आगे बोला गया है date of window for application form correction and online payment of correction charges, अगर आपने फॉर्म भरते टाइम पे कोई मिस्टेक कर दी है तो उसमें बदलाव भी आप कर सकते हैं, करेक्शन कर सकते हैं, और उसकी डेट आपके रखी गई है नौ एक दो हज़ार तेईस से दस एक दो हज़ार तेईस। और यहाँ पर बोल रखा है शेड्यूल ऑफ टीयर वन, यानी कि पहला जो पेपर होने वाला है उसकी एग्जाम डेट भी यहाँ पर टेंटेटिवली आपको बता रखी है फरवरी मार्च दो हज़ार तेईस में यहाँ पर होगी। और यहाँ पर टीयर टू जो होगा उसका बता रखा है कि ये आपके बाद में डिसाइड किया जाएगा कि कब लिया जाए। अब आगे यहाँ पर देख लेते हैं तो यहाँ पर दोस्तों तीन प्रकार की यहाँ पर पोस्ट है। तो ग्रुप सी के अंदर ये आती हैं, पहली बात तो ये, और ग्रुप सी के अंदर तीन पोस्ट है। पहली जो पोस्ट है वो आपकी है एलडीसी, जिसको लोअर डिविजनल क्लर्क बोलते हैं, या जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट जीएसए। और यहाँ पर दोनों पोस्ट हैं वो आपके लेवल टू की हैं। इनका बेसिक दोस्तों उन्नीस हज़ार नौ सौ से शुरू होता है। दूसरी जो पोस्ट है वो आपके दोस्तों है डेटा ऑपरेटिंग ऑपरेटर डीईओ की, ये आपके लेवल फोर की वैकेंसी है, यानी कि चौबीस सौ पे ग्रेड की। और इसका जो बेसिक होता है इनिशियली पच्चीस हज़ार पाँच सौ से शुरू होता है। और एक आपकी लेवल फाइव की वैकेंसी है जो आपके उनतीस हज़ार दो सौ से इसका शुरू होता है बेसिक, यानी कि ये आपके अट्ठाईस सौ पे ग्रेड की जॉब है। इसके अलावा एक पोस्ट है जो आपके डेटा एंट्री ऑपरेटर की है, ग्रेड ए की है, और ये लेवल एक यानी कि ये भी चौबीस सौ पे ग्रेड की जॉब है और इसका भी इनिशियली जो आपका बेसिक है वो पच्चीस हज़ार पाँच सौ आपको मिलने वाला है। वैकेंसी की बात करें दोस्तों तो वैकेंसी जो है अभी पैंतालीस सौ लगभग वैकेंसी है और उन्होंने बोला है कि यहाँ पर आगे इनको बढ़ाया भी जा सकता है, घटाया भी जा सकता है, अपडेट भी किया जा सकता है, तो उसके लिए आप अपडेट रहिएगा। रिजर्वेशन की दोस्तों बात करें तो रिजर्वेशन के बारे में क्लियर बोल रखा है कि हमने reservation S C, S T, O B C, E W S, ex serviceman और पी डब्ल्यू बी डी सबको यहाँ पर कैटेगरी वाइज यहाँ पर रिजर्वेशन यहाँ पर मिलने वाला है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करें तो डिसेबिलिटी के बारे में बता रखा है कि डिसेबिलिटी भी यहाँ पर अप्लाई होगा, तो उनके क्या करना पड़ेगा, जो भी पोस्ट है उनके बारे में बता रखा है कौन अप्लाई कर सकता है। तो डेटा ऑपरेटर एंट्री जो है, डेटा एंट्री ऑपरेटर, उसके लिए जो सूटेबल डिसेबिलिटी है वो यहाँ पर बता रखा है आपको। लोअर डिविजनल क्लर्क के लिए आपको बता रखा है कि ये ये आपके अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर आगे हम बात करते हैं कौन अप्लाई कर सकता है, तो इंडिया का सिटीजन हो, नेपाल का सिटीजन हो और भोपाल का हो, वो आपके भूटान का हो। इसके अलावा कोई भी यहाँ पर माइग्रेटेड आया हो, कोई भी जो आपके बर्मा, पाकिस्तान, श्रीलंका इनका हो, वो दोस्तों यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। अब आगे दोस्तों एज लिमिट की बात करते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखो एज जो रखी गई है वो 18 से 27 साल रखी गई है, यानी कि दोस्तों आपका जन्म एक एक दो हज़ार बाईस से लेके और दो एक उन्नीस सौ पचानवे के बीच यहाँ पर होना चाहिए, ये भी आपको ध्यान रखना है। और आपकी जो डेट कैलकुलेशन की जाएगी ना वो एक एक दो हज़ार बाईस से कैलकुलेट की जाएगी, मतलब एक जनवरी 2022 तक आपकी जो एज है वो अट्ठारह से सत्ताईस के बीच होनी चाहिए। यानी कि इनडायरेक्टली आप कहें तो आपका जन्म दो एक उन्नीस सौ पचानवे से लेके और एक एक दो हज़ार चार के बीच का होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा अपर एज में, तो एस सी एस टी को दोस्तों आप ले सकते हैं पाँच साल का एज रिलैक्सेशन ले सकते हैं। जो आपके ओ बी सी के हैं वो दोस्तों तीन साल का ले सकते हैं, पी डब्ल्यू बी डी हैं वो दस साल का, P W D O B C वाले तेरह का, P W D S C S T वाले पंद्रह साल का ले सकते हैं, और ये दस साल का है वो आपके यू आर वाले ले सकते हैं। एक्स सर्विसमैन है वो आपके तीन साल का ले सकते हैं, और जो डी आपके पी डब्ल्यू बी डी है तीन साल का, डिफेंस पर्सनल डिसेबिलिटी जो है वो भी आपके ले सकते हैं तीन साल का। Defence personnel disability in operating during hospitalise with any foreign country in the substate area, तो ये एस सी एस टी वाले भी आठ साल का ले सकते हैं। और सेंट्रल गवर्नमेंट जो सिविल एम्प्लॉय हैं वो दोस्तों तीन साल से कम या तीन साल से ज़्यादा सर्विस किए तो वो भी दोस्तों अप टू चालीस साल तक आपके रिलैक्सेशन ले सकते हैं। और यहाँ पर बता रखा है ये पैंतालीस साल तक ले सकते हैं, तीन साल जो विडो जो है यानी कि जो विधवा है, वो हैं विधवा हुए या विधुर हुए, वो दोस्तों आपके ले सकते हैं, इनमें भी रिलैक्सेशन आपको दिया गया है। तो ये हो गई एज रिलैक्सेशन की बात। यहाँ पर आपको बता रखा है कि जब आप फॉर्म भरे तो एक चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है कि आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है ना, वो फॉर्म भरे गए जो भी डॉक्यूमेंटेशन है, यानी कि आपको टेंथ मार्कशीट लगाएंगे, ट्वेल्थ लगाएंगे, उससे सेम होनी चाहिए, अदरवाइज़ आपका फॉर्म है यहाँ पर रिजेक्ट किया जा सकता है। यहाँ पर बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन का। बहुत सारे यहाँ पर कमेंट कर रहे थे कि जो अपेयरिंग है, जो इस साल एग्जाम दे रहे हैं, क्या वो भी अप्लाई कर सकते हैं। देखो इन्होंने क्लियर बोल रखा है एजुकेशन क्वालिफिकेशन चार एक दो हज़ार तेईस, यानी कि चार जनवरी जो कि लास्ट डेट रखी गई है फॉर्म भरने की, उस तक दोस्तों आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है ना वो कंप्लीट हो जानी चाहिए। यहाँ पे एक बात करें एल डी सी, जे एस ए या डी ई ओ या डी ओ ग्रेड ए, चारों जो पोस्ट हैं उनके लिए दोस्तों यहाँ पर ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए या उसके इक्विवेलेंट जो एग्जामिनेशन है किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से या यूनिवर्सिटी से, तो वो आपके पास होनी चाहिए। आगे यहाँ पर बोल रखा है the candidate must possess essential qualification on और और before the cut off date zero चार जीरो वन दो हज़ार तेईस, यानी कि जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसकी कट ऑफ डेट रखी गई है कि वो चार एक दो हज़ार तेईस तक दोस्तों यहाँ पर उससे पहले आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जानी चाहिए, ये यहाँ पर बोल रखा है। तो यहाँ पर क्लियर बोल रखा है कि जो अपेयरिंग है उनका रिजल्ट है दोस्तों यहाँ पर आ जाना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों आगे बोला गया, देखो एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर कर रखा है, it is reiterated that the result of required education qualification must have been declared by the board university by the specified date. Mere processing of the result by the board and university by the crucial cut off date does not fulfil equivalent. यहाँ पर बोल रखा है कि अपेयरिंग वाले अप्लाई तो कर सकते हैं लेकिन उनका रिजल्ट है चार जनवरी दो हज़ार तेईस से पहले आ जाना चाहिए, नहीं तो दोस्तों यहाँ पर जो आपकी ये डेट रखी गई है ना उसके बाद आपका रिजल्ट आया तो आपको दिक्कत हो जाएगी और यहाँ पर कंसिडर नहीं किया जाएगा। अप्लाई करने के लिए सिंपली आपको बता रखा है कि आप एसएससी की वेबसाइट पर जाइए और यहाँ पर आपको पूरा बता रखा है। और एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें दोस्तों, सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर लगने वाली है। इसके अलावा जो वुमेन कैंडिडेट है या एससी के हैं, एसटी के हैं, पीडब्ल्यूबीडी है, एक्स सर्विसमैन है, उनके लिए दोस्तों कोई चार्जेस नहीं लिया जाएगा। और आप दोस्तों भीम UPI, master card, Maestro card, RuPay card, Visa card, इन सबसे पेमेंट यहाँ पर कर सकते हैं या ऑफलाइन जो एसबीआई की ब्रांच है उससे भी दोस्तों पेमेंट यहाँ पर कर सकते हैं। और करेक्शन के लिए भी यहाँ पर बता रखा है, करेक्शन आप जब करेंगे तो करेक्शन के लिए भी आपको टाइम दे रखा है नौ से दस जनवरी के बीच आप दोस्तों करेक्शन कर सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों सेंटर के बारे में बात कर ले, सेंटर आपको पता है एसएससी का आपने फॉर्म भरा होगा तो नियर बाई सिटी में आपका दिया जाता है। फिर भी यहाँ पर आपको बता रखा है कि एग्जाम सेंटर कहाँ कहाँ है, अलग अलग रीजन के हिसाब से अलग अलग आपको बता रखा है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं शेड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन, यानी कि एग्जाम का शेड्यूल क्या है, पैटर्न क्या है। तो देखिए दो पेपर यहाँ पर होने वाले हैं, टीयर वन और टीयर टू। और यहाँ पर देखो बोल रखा है marks score by candidate in computer based examination if conducted in multiple shift will be normalised. तो यहाँ पर बोल रखा है कि नॉर्मलाइजेशन यहाँ यहाँ पर होने वाला है।
ये भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि एक से ज़्यादा शिफ्टों में पेपर होता है तो सीधी सी बात है यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन होगा। और आंसर की आएगी, आंसर की में अगर आपको लगता है कोई भी दिक्कत है तो सौ रुपये पर क्वेश्चन के हिसाब से आप करेक्शन के लिए यहाँ पर दे सकते हैं। और यहाँ पर बोल रखा है कि जो शेड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन है वो अभी टेंटेटिव है, यहाँ पे चेंजेस किया जा सकता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर बोल रखा था question paper whenever necessary the metric system of weight and measure will be used. तो यहाँ पर बोल रखा है क्वेश्चन पेपर में uh, अगर आवश्यक हुआ तो मैट्रिक सिस्टम जो है वो भी यूज़ किया जा सकता है वेट और मेजरमेंट का, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सिलेबस की दोस्तों। तो यहाँ पर देखो बता रखा है जो टीयर वन होगा, पहला पेपर होगा, उसमें आपके चार सेक्शन होंगे और ये सेम है, इसमें कोई चेंज नहीं है। आ, देखो पचास पचास नंबर का चार सेक्शन है और पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, यानी कि टोटल आपके हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे और दो सौ नंबर का पेपर होगा। इसके लिए आपको साठ मिनट मिलेंगे। और अगर कोई कैंडिडेट है जिसने स्क्राइब लिया है एलिजिबल, तो उसको दोस्तों अस्सी मिनट यहाँ पर मिलने वाले हैं। अब यहाँ पर दोस्तों देखिए आगे बोल रखा है जो टीयर वन होगा वो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, हिंदी इंग्लिश में आएगा, ये भी ध्यान रखना है। और यहाँ पर बोल रखा है कि इसके नेगेटिव मार्किंग जीरो पॉइंट फाइव भी होगी, सही करने पर आपको प्लस टू नंबर मिलेंगे और एक क्वेश्चन गलत करने पर जीरो पॉइंट फाइव। अब यहाँ पर टीयर टू की बात कर लेते हैं। तो टीयर टू में देखो यहाँ पर सिलेबस में बदलाव है और यहाँ पर आप देखेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं सेक्शन वन। सेक्शन वन में दोस्तों दो मॉड्यूल रखे गए हैं, module one module two. Module one में रखा गया है मैथमेटिक्स एबिलिटी जो कि तीस नंबर की है, वो तीस क्वेश्चन की है, और एक आपका है रीजनिंग जो भी तीस नंबर तीस क्वेश्चन की है, साठ क्वेश्चन आएंगे पर क्वेश्चन तीन नंबर का, इस हिसाब से टोटल एक सौ अस्सी मार्क्स का यहाँ पर हो जाएगा। और यहाँ पर एक घंटा पर सेक्शन आपको मिलेगा, पहली बात तो ये। दूसरे नंबर बात करते हैं सीजन वन जो होगा उसमें यहाँ पर दूसरा सेक्शन है। दूसरे सेक्शन में दोस्तों यहाँ पर मॉड्यूल वन मॉड्यूल टू रखे गए हैं। इसमें आपका एक इंग्लिश का पेपर होने वाला है जो आपका चालीस क्वेश्चन का होगा, एक आपका जीके का जो कि बीस का, और इस हिसाब से दोस्तों टोटल साठ इंटू तीस यानी कि एक सौ अस्सी नंबर का ये होगा। और इसमें दोस्तों आपको एक घंटा मिलेगा और बीस मिनट एक्स्ट्रा स्क्राइब वालों को मिलेगा। इसके बाद बात करते हैं सेक्शन थ्री होगा। सेक्शन थ्री में दोस्तों आपका सिर्फ कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कंप्यूटर नॉलेज से, और ये क्वेश्चन होंगे पंद्रह और एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का यानी कि पैंतालीस, और यहाँ पर आपको पंद्रह मिनट दिए जाएंगे। स्क्राइब है तो बीस आपको दिए जाएंगे। यहाँ पर बात करते हैं आगे सेक्शन थ्री और ये मॉडल टू जो है स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट होगा। और यहाँ पर देखो अलग अलग बता रखा है आपको, जो पार्ट ए है वो आपका स्किल टेस्ट होगा डीईओ के पोस्ट के लिए, यहाँ पर आपको पंद्रह मिनट मिलेंगे। और पार्ट बी जो है वो आपका टाइपिंग होगा किसके लिए, एलडीसी और जीएसए पोस्ट के लिए, तो इसके लिए आपको दस मिनट मिलेंगे।
तो दोस्तों ये आपको बता रखा है पूरा। टीयर टू will, यहाँ पर देखो आपको बता रखा है टीयर टू में क्या क्या है। Tier two will include following three section having two module each, यानी कि टीयर टू जो होगा ना उसमें दोस्तों दो पेपर आपके लगेंगे और ये दो पेपर हैं उनमें भी दोस्तों क्या होगा, वो दो मॉड्यूल है उनमें दोस्तों तीन सेक्शन अलग अलग दिए गए हैं। सेक्शन वन की बात करें उसमें मैथ्स और रीजनिंग है, सेक्शन टू में बात करें तो जीके एंड इंग्लिश है, और सेक्शन थ्री जो है उसमें आपके दोस्तों टाइपिंग टेस्ट और कंप्यूटर टेस्ट है। ये दोस्तों आपके तीन पेपर के अंदर आपका लेवल आपका टीयर टू लगने वाला है, ये भी ध्यान रखना है। और यहाँ पर बोल रखा है it is mandatory for the candidate to qualify all the section of tier two. और यहाँ पे दोस्तों क्लियर ही बोल रखा है कि आपको टीयर टू को इंडिविजुअली आपको हर सेक्शन को क्लियर करना है। अगर आप किसी भी सेक्शन में जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स अचीव नहीं करते हो तो आपको डिसक्वालीफाई कर जाएगा। आगे यहाँ पर एक चीज़ बोल रखी है, tier two will be conducted in two season, season one and season two on same day, यानी कि एक दिन में होगा। और season one will be include conducting of season one section one, module one of section three, section two will be include. और यहाँ पर बता रखा है कि जो पेपर होने वाला है वो सभी सेक्शन का होगा, तो एक ही दिन यहाँ पर होगा, ठीक है, ये आपको बता रखा है। आगे यहाँ पर एक चीज़ और बोल रखी है, ये टीयर टू भी होगा, वो भी ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग एक मार्क्स होगी अगर आप गलत टिक करते हो तो, ठीक है। यहाँ पर बोल रखा है मॉड्यूल वन और मॉड्यूल थ्री जो है, module one of section three computer knowledge test is mandatory but qualifying. यहाँ पर बोल रखा है जो आपका ये होने वाला है ना, ये वाला मोड, ये मॉड्यूल वन सेक्शन थ्री का, इसके मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है। और इसलिए आपने देखा होगा, हालांकि यहाँ पर मार्क्स तो दिखा रखा है लेकिन आपको क्वालिफाई करना है जस्ट, है ना, जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, लेकिन इसके मार्क्स आगे नहीं जुड़ेंगे। तो दोस्तों ये यहाँ पर आपको पूरा बता रखा है। आगे यहाँ पर देखो और देख लेते हैं, आगे बता रखा है जो आपके पैरा नंबर 14.9.7 है, यहाँ पे बोल रखा है स्किल टेस्ट और typing test will be qualifying nature. ये भी दोस्तों यहाँ पर क्वालिफाइंग नेचर की है, इसमें दोस्तों आपको सिर्फ पास करना है और इसके मार्क्स नहीं जुड़ेंगे। यहाँ पे दोस्तों स्किल टेस्ट के बारे में बता रखा है आपका कितना यहाँ पर होने वाला है। तो यहाँ पर आपको बता रखा है स्किल टेस्ट के लिए जो आपकी डीओ पोस्ट के लिए, ग्रेड ए की पोस्ट के लिए है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको डेटा एंट्री स्पीड जो है वो आठ हज़ार यानी कि एट थाउजेंड की डिप्रेस पर हावर की स्पीड होनी चाहिए, आठ हज़ार की एक घंटे में यहाँ पर होनी चाहिए और ये आपके करेक्ट एंट्री होनी चाहिए, ध्यान में रखना। The duration of the test will be fifteen minute, पंद्रह मिनट का टेस्ट होगा और जिसमें दोस्तों आपको लगभग दो से दो हज़ार से बाईस सौ की यहाँ पर आपको प्रेस करनी होंगी, ये भी आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर आपको बता रखा है स्क्राइब यूज़ करते हैं तो आपको उसकी जानकारी यहाँ पर आगे बता रखी है। पार्ट बी में भी टाइपिंग होने वाला है, तो यहाँ पर दोस्तों आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में से किसी में भी टाइपिंग कर सकते हैं। और आगे यहाँ पर बोल रखा है candidate opting for English medium should have typing speed of thirty five word per minute, यानी कि पैंतीस वर्ड पर मिनट चाहिए अगर आप इंग्लिश में करते हैं और हिंदी में करते हैं तो आपको चाहिए दोस्तों तीस वर्ड पर मिनट। और यहाँ पर पैंतीस के हिसाब से दोस्तों आपको करनी पड़ेगी लगभग दस हज़ार पाँच सौ की, और तीस के हिसाब से आपको करनी पड़ेगी और नौ हज़ार की, यानी कि लगभग आपको दोस्तों करनी पड़ेगी आधे घंटा टाइपिंग, ठीक है, इस हिसाब से। और यहाँ पर बोल रखा है the speed will be adjusted on the accuracy of typing on the computer given in the text pages in ten minute, ये आपको बता रखा है, ठीक है। तो ये चीज़ें थी टाइपिंग के बारे में, तो हमने देख लिया सब कुछ। और यहाँ पर सिलेबस जो है, सिलेबस जो एसएससी का सिलेबस होता है वो यहाँ पर इंग्लिश के बारे में आपको सिलेबस बता रखा है, <clears throat> जैसे आपका स्पोर्टिंग एरर है, blank, filling the blank, synonym, synonym, synonyms, antonyms, ये आपको बता रखा है सिलेबस जो है। जनरल इंटेलिजेंट जो है उसके बारे में आपको बता रखा है, आपका रीजनिंग के बारे में, मैथमेटिक्स के बारे में आपको बता रखा है, ठीक है, सिलेबस। और ये आपका जीके का जो सिलेबस है वो, और फिर आपको टीयर टू का सिलेबस है वो यहाँ पर बता रखा है क्या क्या आने वाला है, ये पूरा सिलेबस आपके सामने ये रहा। तो इसको अनुसार पढ़िए दोस्तों, यहाँ पर आपको पूरा बता रखा है, ठीक है। तो इसमें जो भी मोस्ट ऑफ जो चीज़ें थी वो दोस्तों हमने कवर अप कर ली है। डॉक्यूमेंट वेरीफ डॉक्यूमेंट्स के बारे में आपको बता रखा है। पोस्ट प्रीफ्रेंस जो है वो आप भर सकते हैं आप अपने अनुसार, जो भी पोस्ट प्रीफ्रेंस आप भरवाना चाहते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में बता रखा है कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, वो बात की बात है। और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो हैं वो तो आपके तीस परसेंट you are के लिए, O B C E W S के लिए पच्चीस और सभी कैटेगरी के लिए बीस परसेंट यहाँ पर रखी गई हैं। बाकी दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों आप चाहते हैं कि इसके ऊपर हम एक वीडियो बनाएं, फॉर्म कैसे ऑनलाइन करें, तो दोस्तों आप कमेंट कीजिएगा, हम उसके ऊपर वीडियो बना देंगे। बाकी दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।